विद्यार्थी मित्रों, नौवीं कक्षा में हिंदी में तेरहवा काव्य नीति के दोहे, जो यहाँ रहीम जी ने हमारे सामने जो नौ दोहे का एक संग्रह दिया है, जिसमें रहीम जी ने हमारे जीवन में अलग अलग व्यवहारिक जीवन जो होता है, उसमें हमें किस तरह हमारे जीवन में आगे बढ़ना चाहिए, यानी कि हमें क्या क्या करके हमें जीवन में आगे बढ़ने के लिए हमें यहाँ प्रेरणा दी है। तो जो दोहे हैं उसमें पहला दोहा, उसमें परहित की भावना, दूसरे जीवन में सही संबंध क्या होता है, तीसरे दोहे में छोटे चीज़ का महत्व, चौथे दोहे में दीन बंधु, पांचवें दोहे में कड़वे वचन वाले यानी कि मीठे कड़वे वचन और मीठे वचन की बात बताई है। छठे दोहे में व्यक्ति की जो प्रवृत्ति, सातवें दोहे में बिगड़ी हुई बात जब बिगड़ी बात बिगड़ जाती है तो अब क्या होता है। आठवें दोहे में धीरज का महत्व है और अंतिम दोहे में हमें किसी के पास मांगना नहीं चाहिए। ऐसे नौ दोहे के समूह में रहीम जी ने हमें अलग अलग व्यवहारिक जीवन में हमें किस तरह जीना चाहिए ये हमें समझाया है। तो विद्यार्थी मित्रों, यह रहीम जी का यहाँ हमें पहला दोहा है, उसमें लिखा है उन्होंने कि तरुवल फल नहीं खाते, सरवर पिए न पान, कही रहीम पर काज हित संपत्ति सुजही सुजान। रहीम जी कहते हैं कि जो पहला दोहा जो है वह परहित की भावना, परकाज की भावना। रहीम जी कहते हैं कि पेड़ अपने फल नहीं खाते हैं और सरोवर अपना पानी नहीं पीते हैं। इसी प्रकार ज्ञानी पुरुष यानी कि विद्वान पुरुष परोपकार के लिए धन संपत्ति का संग्रह नहीं करते हैं। वह किसी के लिए कि अपने लिए नहीं करता है, लोगों के लिए वह बांटता है। तो हमें हमेशा पर का परकाज परहित करना चाहिए, ये रहीम जी ने पहले दोहे में समझाया। दूसरा दोहा है विद्यार्थी मित्रों, कही रहीम संपत्ति सगे बनत हूँ बहुत बहुरीत, विपत्ति कसौटी जे करे ते ही साचे मीत। तो रहीम जी दूसरे दोहे में कहते हैं कि जब मनुष्य के पास संपत्ति होती है, पैसा होता है, तब लोग तरह तरह के उसके सगे बन जाते हैं, मित्र बन जाते हैं, उससे रिश्ते जोड़ लेते हैं। लेकिन सच्चे मित्र वो है जो विपत्ति के समय साथ दे, दुख में साथ दे, वह सच्चा मित्र है। तो विद्यार्थी मित्रों, हमें यह भी ध्यान रखना चाहिए। तीसरा दोहा है रहीम जी का, रहीमन देखी बड़े न को लघु न दीजिए डारी, जहाँ काम आवे सोई कहा करे तलवारी। रहीम जी कहते हैं कि बड़ों को देखकर छोटों की उपेक्षा उन्हें कि छोटे को छोड़ नहीं देना चाहिए। जो काम सुई करती है क्या क, वह तलवार कर सकती है? हम विद्यार्थी मित्रों सुई को लेकर युद्ध के मैदान में जाए तो युद्ध कर सके कि नहीं? और तलवार को सीने के लिए उपयोग में ले सकते हैं? नहीं ले सकते। यानी कि जो काम छोटा कर सकता है वो बड़ा नहीं कर सकता है। तो हमें छोटे और बड़े को भी हमें उसका महत्व देना चाहिए। चौथा दोहा है, दिन सबन को लखत है दिन ही लखे न कोई, जो रहीम दिन ही लखे दिन बंधु सम होय। रहीम जी कहते हैं कि असहाय और गरीब दीन लोग सबको नजरों, आशा भरी नजरों से देखते हैं, पर उनकी ओर कोई नहीं देखता है। जो गरीब होता है वह कोई बड़े व्यक्ति को देखता है तो उसे लगता है कि मुझे वो कुछ देगा, लेकिन बड़ा व्यक्ति है वह उनकी ओर नहीं देखता है, उन पर कोई दयावृष्टि नहीं करता, यानी कि उनको कोई उनकी दुख दूर नहीं करता। जो असहाय है और गरीब है, दया दृष्टि करता है, वह सचमुच भगवान के समान होता है, उसे भगवान का रूप माना जाता है। विद्यार्थी मित्रों, तो हमें इन गरीबों की सहाय करनी चाहिए, ये समझाया है। खीरा तो मुंह काटी के, पांचवा दोहा है, खीरा को मुंह काटी के मलियत कौन नॉन लगाए, रहीमत करू ये मुखन को चाहिए यही सजाए। तो इस पांचवें दोहे में खीरा यानी कि ककड़ी को खाने से पहला उसका सिर ऊपरी काटकर अलग कर देना चाहिए, फिर उसमें कटे भाग को नमक गलना चाहिए। रहीम जी कहते हैं कि कड़वे मुख वालों को यही सजा मिलनी चाहिए, उसको काट देना चाहिए ऊपर से। कड़वे मुख वाले जो कड़-, कर्कश वाणी बोलते हैं, जो कड़वी वाणी बोलते हैं, वह ककड़ी की तरह उसका हाल होना चाहिए। इस अपराध का यही दंड है। तो हमें जीवन में मीठी वाणी बोलनी चाहिए, मधुर वाणी बोलनी चाहिए, रहीम जी ने समझाया है। छठा दोहा है, जो रहीम उस प्रक-, उत्तम प्रकृति का करी सकत कुसंग, चंदन विष व्यापत नहीं लपटे रहत भुजंग। रहीम जी कहते हैं कि उत्तम स्वभाव वाले लोग बुरी संगति, बुरी संगति में रहे तो भी उसका उन पर प्रभाव नहीं पड़ता। ठीक उसी प्रकार जैसे भयंकर विष वाले सांप चंदन के लिपटे रहते, परंतु चंदन ने उनका विष फैलता नहीं है। तो हमें चंदन की तरह रहना चाहिए। हमारे भले कोई हमारी बुरी संगति में हमारे कोई व्यक्ति हो, लेकिन उसका प्रभाव हमारे पर जीवन में नहीं पड़ना चाहिए, हमें बिगड़ना नहीं चाहिए। उदाहरण कैसा दिया है कि चंदन के वृक्ष पर जो सांप, जहरीला सांप वह लप-, लपटक, लप, लिपटा रहता है, परंतु चंदन में उनका विष नहीं फैलता है। उसी का चंदन के वृक्ष की तरह हमें हमारा जीवन जीना चाहिए। सातवां दोहा है विद्यार्थी मित्रों, बिगड़ी बात बने नहीं लाख करो कि न कोई, रहीमन बिगड़े दूध को मथे न माखन होय। सातवें दोहे में रहीम जी कहते हैं कि जो बात जीवन में बिगड़ जाती है, लाख प्रयत्न करने पर भी वह सुधर नहीं पाती है।
ठीक उसी तरह जैसे कि फटे हुए दूध जमाए गए दही को कितना ही आप मथा करो, उसमें प्रयत्न करो, लेकिन मक्खन नहीं निकल पाएगा। यानी कि जो दूध फट जाता है उसमें से मक्खन हम नहीं निकाल सकते। उसी तरह जीवन में जो बात बिगड़ जाती है वह कभी नहीं सुधरती है। तो ये भी हमें ध्यान रखना है कि जीवन में कोई ऐसा बिगड़ी, हमारे जीवन में कोई बात बिगड़ न जाए, उसका ध्यान रखना चाहिए। आठवां दोहा है विद्यार्थी मित्रों, रही मन विपदा हूँ बली जो थोड़े दिन होए, हित अनहित या जगत में जानी परस सब कोई। रहीम जी कहते हैं कि यदि आपत्ति के थोड़े समय के लिए हो तो अच्छी हो, क्योंकि उसकी थोड़े समय से हम समझ आते हैं कि कौन हमारा हितकारी है और कौन अहितकारी है। यानी कि जो विपत्ति आती है तो हमें पता चलता है कि हमारे समाज में, हमारे स्वजन में, हमारे कुटुंब में कौन-कौन हमारा हित करने वाला है और अहित करने वाला है, वो हमें पता चल जाता है। तो वह हमें परख होनी चाहिए। नौवा दोहा है, रही मन वे नर मर चुके जे मागन कहु मागन जाही, उनसे पहले वे मुये जिन मुख निकसत नहीं। रहीम जी कहते हैं कि मनुष्य जो जिंदा होते हुए भी मरे हुए हैं, जो दूसरों के दरवाजे मांगने जाते हैं, परंतु उनसे पहले वे मर गए हैं कि जिनसे मुख से नहीं शब्द निकलता है, यानी कि नकारात्मक ही निकलता है, जो मांगने वालों को देने से इनकार कर देते हैं, तो वह उनसे भी मर गए हैं। तो विद्यार्थी मित्रों, यहाँ रहीम जी ने नौ दोहे का समूह हमारे सामने रखा है। उसमें अलग-अलग बात है, परोपकार के लिए है, संपत्ति के उस समय सगे कौन-कौन होते हैं, जो हमें छोटे का महत्व, गरीब का, यानी कि कर्कश वाणी, मीठी वाणी, ये सब हमारे सामने ऐसे नौ दोहे का समूह रखा है। और विद्यार्थी मित्रों, अब हमारे जो स्वाध्याय प्रश्न है उसमें शब्दार्थ प्रश्न एक, दो और तीन, सॉरी एक और दो हमें अपने नोट में लिखना है। तो विद्यार्थी मित्रों, यहाँ हम तेरहवां काव्य समाप्त करते हैं और उसके स्वाध्याय प्रश्न आप नोट में लिख दीजिए।